हेलो दोस्तों, in view of our subscribers demand हमने नई swift 2023 का रेंडर मॉडल बनाया है, तो वीडियो एंजॉय कीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं नई स्विफ्ट के फ्रंट लुक की। तो फ्रंट में इसमें आपको नया एलईडी हेडलैम्प्स का सेटअप मिलेगा और साथ में प्रोजेक्टर एलईडी फॉग लाइट्स भी अब इस कार में आपको मिलने वाले हैं। और साथ ही में नई फ्रॉन्क्स जैसा मारुति का सिग्नेचर ग्रिल है, उसी टाइप का आपको कुछ ग्रिल मिलने वाला है जो आगे की चौड़ाई को और इंक्रीज़ करने वाला है। और बात करते हैं साइड लुक की, तो साइड में इसमें आपको आप 16 इंच के अलॉय व्हील्स मिलेंगे जो जेड एक्स आई और Z X I plus trims में अवेलेबल होंगे और ये डायमंड कट शेप के होने वाले हैं। अब चलिए बात करते हैं रियर लुक की। तो रियर में आपको नए शेप के एलईडी टेल लैम्प्स मिलेंगे और साथ में रिफ्लेक्टर आपको ट्राई शेप के मिलने वाले हैं और साथ में रियर वाइपर और डिफॉगर जेड एक्स आई और Z X I plus variant में ही मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर की। तो इंटीरियर में आपको पूरे ब्लैक लेआउट के इंटीरियर होने वाले हैं, जैसे हमने पुराने स्विफ्ट मिला, चेंजेस ज़्यादा कुछ नहीं होने वाले हैं। चेंजेस में आपके इसमें आपको 9 इंच के इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाले हैं जो एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो दोनों सपोर्ट करेगा, जैसा हमने बलेनो और ग्रैंड विटारा में देखा वही थीम का आपको मिलने वाला है दोस्तों। साथ में एम आई डी तो होगा ही और फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग और क्रूज़ कंट्रोल भी इस कार में हमें मिलने वाले हैं। और बात करते हैं कुछ फीचर्स की, तो इसमें अब आपको कंपनी सनरूफ भी प्रोवाइड करने जा रही है जो सिर्फ Z X I plus trim में होने वाली है, क्योंकि स्विफ्ट वगैरह का भी दाम अब काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है, तो कंपनी उसे वैल्यू फॉर मनी बनाने के लिए अब आपको सनरूफ भी प्रोवाइड करेगी ताकि नई ग्रैंड आई टेन नियोस को ये थोड़ी टक्कर दे पाए। और बात करें सेफ्टी में, अब आपको 6 air bag Z X I plus variant में मिलने वाले हैं और साथ में 4 air bag as base model से स्टैंडर्ड होने वाले हैं। और कंपनी इसमें आपको हाई स्ट्रेंथ स्टील भी देख के थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी इंप्रूव कर सकती है। और चलिए बात करते हैं इसके इंजन ऑप्शन की। तो इंजन में आपको अब नया 1 लीटर टर्बो जो हमने फ्रॉन्क्स में देखा वो भी अटकटे अटकलें लगाई जा रही है कि इसमें मिल सकती है, जो पावर प्रोड्यूस करेगा 100 पी एस का और टॉर्क रहेगा 148 न्यूटन मीटर का। साथ में इसमें आपको 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन और 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा। और इंजन ऑप्शंस जो स्विफ्ट में चलते आ रही है 1.2 लीटर डुअल जेट जो पावर प्रोड्यूस करता है 89 बी एच पी और साथ में सी एन जी भी जो आपको माइलेज देती है 31 के जी किलोमीटर प्रति के जी का, वो सब भी आपको मिलेगा ही। लेकिन डीजल इंजन तो अब मारुति उसके बारे में सोच भी नहीं रहा है। और चलिए बात करते हैं रियर स्पेस के कंफर्ट की। तो इसमें आपको अब पीछे रियर एसी वेंट भी मिलने जा रहे हैं और साथ में आर्मरेस्ट भी गाड़ी में जेड एक्स आई और Z X I plus variant में मिलने जा रहा है, जो अकॉर्डिंग टू इस प्राइस वो थोड़ी गाड़ी को अब थोड़ी फीचर रिच बनाने वाली है। I hope you like the video. ये दोस्तों सिर्फ हमारा एजप्शन था, नई गाड़ी जैसे भी आएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। Hope you like the video. Stay subscribe दोस्तों ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much.